कल के smackdown में Cody Rhodes आने वाले, Roman reigns होंगे, Seth Rollins भी ऑफिशियली एडवर्टाइज हो चुके हैं एंड the Rock पहले से इस शो के लिए एडवर्टाइज थे, तो अब इसका न्यू पोस्टर भी आ चुका है सामने। कल का smackdown देख सकते हो, साथ में 8 मार्च के smackdown का ये पोस्टर है नया, जहाँ पर Roman reigns है, Seth Rollins, Cody Rhodes है, Randy Orton, Bayley and Bianca Belair है। एंड ऑल्सो ये 15 मार्च का पोस्टर है जहाँ पर रॉक भी अपीयर होंगे। तो कल के smackdown के लिए फ़िलहाल ये सारे रूमर तो है ही, लेकिन उसके बाद वाले smackdown का ये फ़िलहाल पोस्टर है एंड उसके बाद वाला भी smackdown का ये पोस्टर निकल कर सामने आ चुका है। एंड Seth Rollins ऑफिशियली सभी शोज़ के लिए वहाँ के लिए एडवर्टाइज है। एंड ये Cody Rhodes का भी देख सकते हो किस किस शो के ऊपर किस किस इवेंट पर वो होंगे, इसके सारे डिटेल्स भी दी, खुद ऑफिशियली दिए हैं। तो ये फ़िलहाल कुछ डेट्स वगैरह है सुपरस्टार्स के wrestlemania तक जाते जाते। एंड अब देखकर ये लग रहा है Seth Rollins and Cody Rhodes SmackDown पर आने ही वाले हैं एंड रॉक भी होंगे, तो then definitely इनका टैग टीम मैच होगा। बाकी कल के smackdown में बहुत कुछ चीज़ें क्लियर हमें होते हुए दिखाई देगी। बात करते हैं हम लोग best in the world CM Punk के बारे में। तो CM Punk अभी फ़िलहाल wwe से गायब हैं, हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन शायद वो आ सकते हैं wrestlemania में। लेकिन इससे पहले उनको ऑफिशियली एडवर्टाइज भी किया है wwe ने, जो रॉ wrestlemania से पहले एक दिन होगा, यानी कि 1 अप्रैल का मंडे नाइट रॉ का एपिसोड, इसके लिए ऑफिशियली अपने CM Punk को एडवर्टाइज wwe ने किया है। वेबसाइट के ऊपर जाकर देखोगे तो वहाँ पर एडवर्टाइज है अपने CM Punk, that means कि मे बी वो wrestlemania का पार्ट हो सकते हैं, चाहे वो अब होस्ट हो wrestlemania के या Seth Rollins एंड अपने मैकेंटायर के मैच स्पेशल गेस्ट रेफरी हो या फिर कमेंटेटर हो, कैसे भी तरीके से वो इस वाले शो के ऊपर इन्वॉल्व हो सकते हैं। एंड डेफिनेटली मेरे ख्याल से वो wrestlemania का पार्ट होंगे and most likely maybe commentary पर जा सकते हैं। बाकी देखते हैं अपने CM Punk उस शो के ऊपर आने के बाद क्या चीज़ कहते हैं। एंड अभी फ़िलहाल wwe 2k24 आने वाला है, तो इसकी जो रेटिंग्स वगैरह होती है ये सारी रिवील होती हैं। मैंने रिसेंट में बताया था रिया रिप्ली की हाईएस्ट रेटिंग भी है, तो Roman reigns की रेटिंग निकल कर सामने आ चुकी है। एंड पिछले बार 99 थी जो कि हाईएस्ट रेटिंग थी, लेकिन इस बार 2 से घट चुकी है एंड सिर्फ Roman reigns को इस बार 97 रेटिंग मिली है। तो पिछले साल से कम Roman reigns को रेटिंग मिली है 2k24 में एंड इस साल Roman reigns की 2k24 के अंदर 97 ये रेटिंग है। ये फिलहाल कुछ बातें थी। एंड बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जो कि जुड़ी है Kevin Owens के बारे में। तो Kevin Owens ने अभी रिसेंट टाइम में एलिमिनेशन चेंबर में कम्पीट किया एंड उन्होंने चोक स्लैम भी परफॉर्म किया था, उन्होंने चोक स्लैम मारा था। तो इसके पीछे काफ़ी कमाल की स्टोरी है जो कि बातें पता चली हैं। And make a wish foundation जो wwe आपको पता है सुपरस्टार्स जो कि बच्चों को हेल्प करते हैं उनसे मिलते हैं, तो एक बच्चे की विश थी कि Kevin Owens choke slam deliver करें एंड सेम चीज़ अपने Kevin Owens ने करी, उस बच्चे की विश पूरी करी एंड एलिमिनेशन चेंबर मैच में Kevin Owens ने जो है इस वाले चोक स्लैम को यूज़ किया। तो ये इसके पीछे की काफ़ी कमाल की स्टोरी है। एंड WWE सुपरस्टार जो है कुछ इस तरीके से अपने फैंस से हम्बल रहते हैं। तो ये फ़िलहाल कुछ एग्जाम्पल्स हो सकता है। एंड ये Kevin Owens जो है कितने उन्होंने बड़ी चीज़ करी इस बंदे के लिए, इस छोटे से फ़ैन के लिए, ये फ़िलहाल चीज़ें बातें चीज़ें पता चली हैं। तो Kevin Owens के बारे में ये बातें हैं। AJ Styles की बात करते हैं तो अभी फ़िलहाल AJ Styles का भी हील टर्न तो हो चुका है, लेकिन जिस तरीके से उनको एक तगड़ा सपोर्ट मिलना चाहिए, तगड़ा उनका रन होना चाहिए, वैसा दिख नहीं रहा है मे बी। लेकिन AJ Styles को जो चाहिए world heavyweight championship. AJ Styles अपने इंटरव्यू में इस बात की बात करते हैं कि उनको अपने रिटायरमेंट से पहले wwe से ऑफिशियली रिटायर्ड होने से पहले एक बार wwe championship चाहिए। AJ Styles अभी भी उस wwe title को अपनाने वाले हैं। ये उनका कहना है कि उनको wwe championship की एक और रेंज चाहिए and definitely in future AJ Styles पक्का वर्ल्ड चैंपियन बनेंगे, लेकिन wwe को उनके ऊपर काफ़ी अच्छे से जो है फोकस करने की ज़रूरत है एंड काफ़ी स्ट्रांगली wwe को बुक करना चाहिए AJ Styles को। बाकी देखते हैं AJ Styles जो है कब चैंपियन बनते हैं, लेकिन ये फ़िलहाल AJ Styles कुछ बातें कहते हैं अपने इंटरव्यू में। आखिर में बात करते हैं हम लोग लोगन पॉल के भाई Jake Paul के बारे में एंड उनके बॉक्सिंग के मैच के बारे में। Jake Paul फेस करने वाले हैं नीरज गोयत को एंड फिलहाल जो नीरज गोयत है वो है इंडिया से एंड अभी रिसेंट में ये जो है नीरज गोयत पहुंच चुके थे यूएसए अपने लोगन पॉल के भाई Jake Paul से फाइट करने के लिए। तो इनके बीच हाथापाई भी थोड़ी हुई थी, इन्होंने Twitter पे भी वीडियो डाली थी एंड इन्होंने चैलेंज किया है Jake Paul को। तो नीरज गोयत जो है इनका मैच होने ही वाला है अपने Jake Paul के साथ एंड बताया जा रहा है कि शायद ये मैच इंडिया में हो सकता है एंड बताया जा रहा है कि ये प्लान कर रहे हैं इंडिया के अंदर मैच हो सकता है एंड यहाँ पर ये इंडिया के अंदर मैच हो सकता है। दिल्ली इसकी लोकेशन बताई जा रही है। 2024 के एंड से पहले ये सारी चीज़ें हो सकती हैं एंड ये फ़िलहाल जो है अपने नयन भाई भी बताते हैं एंड फ़िलहाल हमें ये सारी चीज़ें पता चली है कि फ़िलहाल उन्होंने इस चीज़ के बारे में बात कही है कि ये फ़िलहाल चीज़ें जो है इनका मैच जो नीरज गोयत एंड अपने लोगन पॉल के ब्रदर Jake Paul है, इनका हमें मैच दिखाई देगा इंडिया के अंदर। पॉसिबल इनका जो बॉक्सिंग मैच है हमें इंडिया में दिखाई दे सकता है। तो Twitter पर नयन भाई ने इस चीज़ को भी शेयर किया था। तो ये सारी चीज़ें उनको इंसाइडर की ओर से मिली है एंड डेफिनेटली अगर ये चीज़ होती है तो इंडिया के अंदर एक बॉक्सिंग इवेंट देखते काफ़ी कमाल की चीज़ होगी। Let's see कि हमें ये चीज़ दिखाई देती है कब। फिलहाल आज के वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।